ओके, तो आज के इस लेक्चर में हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज के इस लेक्चर में we will be going to start the new chapter seepage theories. तो सीपेज के बारे में सॉइल मैकेनिक्स में हमने पढ़ा था, इरिगेशन में सुना है लेकिन हमने कभी यूज नहीं करा। तो मान लीजिए ये आपका एक कैनाल है जो हमने सॉइल मैकेनिक्स में डैम में यूज कर रखा था, एग्जाम्पल डैम का था, वही हम यहाँ पर कैनाल में पढ़ेंगे। मान लीजिए कि आप लोगों का ये कैनाल है और कैनाल में पानी है। I know one thing that the water from the canal is going to seep into the soil. अब जब ये पानी मिट्टी में सीप करेगा तो सीप करने से ऑब्वियसली मिट्टी की कंडीशंस को डिफर करेगा, वेरी करेगा। कैसे करेगा? I can definitely से जब वाटर मिट्टी में वेरी करता है तो मिट्टी का हाइड्रोलिक ग्रेडियंट चेंज होता है, और हाइड्रोलिक ग्रेडियंट अगर मिट्टी का चेंज हो रहा है तो यहाँ पर एक पानी का प्रेशर है जिसको हम एच एड कहते हैं। तो due to the high H head, due to high H of water in the canal, there can be the failure in the soil. Due to high H there can be the failure in the soil. अगर आप लोगों का पानी ज्यादा होता है मिट्टी के अंदर, कॉमन सेंस की बात है, तो अगर फेल हो गया सॉइल में तो I can definitely से कि कैनाल फेल होगा, क्योंकि कैनाल सॉइल पर ही टिका हुआ है। तो what we need to suggest, we just want one thing from this side कि किसी भी तरीके से सीपेज होती भी अगर है, सीपेज शुड एलिमिनेटेड, किसी भी तरीके से सीपेज को रोका जाना चाहिए। और I can say can allow for some extent, कुछ हद तक हम सीपेज को अलाउ कर सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है यहां पर कि due to this seepage what can be the failure condition. तो देखो सीपेज होने से ना आप लोगों के दो तरह के फेलियर कंडीशन आ सकते हैं, मतलब क्राइटेरिया दो बन सकते हैं फेल होने के। तो वो कौन कौन से फेलियर क्राइटेरिया आपके आ सकते हैं? पहला मैंने कहा कि यार पाइपिंग फेलियर आ सकता है, वो तो दिख ही रहा है आपको, एक एक करके हम सब पढ़ेंगे। दूसरा मैंने कहा कि failure due to uplift pressure, मिट्टी के अंदर सीपेज हो रहा है जिसके कारण अपलिफ्ट प्रेशर जनरेट होगा, अपलिफ्ट प्रेशर जनरेट होने के कारण कैनाल फेल हो सकती है। तो दो तरह से आपका सिस्टम जो है वो फेल हो सकता है, ठीक है। ये एक इंट्रोडक्शन है कि सीपेज हम लोग पढ़ क्यों रहे हैं। दूसरी बात लेडीज एंड जेंटलमैन कि सीपेज चैप्टर के अंदर किसने काम किया है ज्यादा। दो लोगों की थ्योरी हम लोगों को यहां पर देखने को मिली। जैसे हम लोगों ने रिगाइंग कंडीशन में दो थ्योरीज पढ़ी थी, लेसी और कैनेडी, ऐसी यहां पर भी दो लोगों की थ्योरी आई। पहली थ्योरी जो हमारे पास आई थी वो थी ब्लिक्स क्रीप थ्योरी।
और दूसरा जो थ्योरी हमारे पास आया था फिर था खोसलास थ्योरी। तो चलिए एक एक करके हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं, किस तरीके से अपने को ये पढ़ना है। Now ladies and gentleman, when I am saying about the Blix creep theory, तो नाम में बहुत कुछ रखा है, नाम से ही सजेस्ट करते हुए आगे की तरफ हम चलेंगे। देखिए ब्लिक्स क्रीप थ्योरी में था क्या, पहली बात तो क्रीप का मतलब समझते हैं। क्रीप का मतलब क्या होता है, ये आप लोगों का मान लीजिए मिट्टी है, this is your ground level and the water is just coming from this side, this is upstream, this is downstream. तो जो मिट्टी के अंदर पानी आ रहा है, the length over which it can seep into the soil, ये लेंथ जिसमें आपका वो पानी मिट्टी के अंदर इस तरीके से ट्रेवल कर सकता है, उसको हम लोग कहते हैं क्रीप लेंथ। ठीक है, this is the water length, this is the water passage, और इसी वाटर पैसेज को हम लोग क्रीप लेंथ के नाम से जानते हैं। Are you getting my point, what is creep length? So ladies and gentleman, according to the Blix creep theory था क्या हमारे पास, मैं आप लोगों को वन लाइनर से नहीं वैसे ही दिखा देता हूं। According to the Blix creep theory था क्या हमारे पास कि ये थ्योरी, पहली बात तो क्रीप का मतलब क्या है, जो सरफेस के नीचे पानी चल रहा है। तो पहला जो पॉइंट इस थ्योरी के लिए मैं लिख सकता हूं, ये इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में पूछा भी जा सकता है। आपको समझ में आया क्रीप क्या है, अपस्ट्रीम से डाउनस्ट्रीम की तरफ पानी चल रहा है, तो ऑब्वियसली जमीन के नीचे चल रहा है, उस चलते हुए पानी को हम लोग क्रीप लेंथ कहते हैं। तो it is valid for subsurface flow. किसके लिए वैलिड थी ये थ्योरी? ऑब्वियसली सबसर्फेस फ्लो के लिए वैलिड थी आपकी ये थ्योरी, इसमें कोई डाउट नहीं है। Now ladies and gentleman, I can also say कि जो आप लोगों का पानी मिट्टी के अंदर से पास कर रहा है, ठीक है, वो पानी किसके साथ कांटेक्ट में होने वाला है? डेफिनेटली ये जो पानी पास कर रहा है वो पानी आप लोगों का बेस के साथ कांटेक्ट में रहकर चलने वाला है। ठीक है, the water passage, water passage is in contact with the subsoil, is in contact with the subsoil. मैं सिर्फ वही कह रहा हूं जो मैंने क्रीप के बारे में आपको बताया। Is in contact with subsoil under the base of structure, under the base of structure. उसको ये क्रीप थ्योरी का ही एक पॉइंट था, मतलब क्रीप थ्योरी इसी पर ही चली गई थी। दूसरी बात आती है what is the creep length, तो वहां से हमें यह समझ में आया था the creep length is nothing, just it is equal to length of the path traversed by the percolating water, length of path traversed by percolating water. चौथा पॉइंट जो आपके पास आता है दैट इज, जब पानी सीप करता है तो डेफिनेटली एक हाइड्रोलिक ग्रेडियंट डेवलप होता है। Formation of the hydraulic gradient, hydraulic gradient developed under the soil when water creeps. और वो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या होता है भाई, अपने को पता है एच बाई एल होता है यार, व्हेन वाटर क्रीप्स। तो उस हाइड्रोलिक ग्रेडियंट को हम कैसे लिख सकते हैं, that is nothing just equal to head loss upon length of the creep. अब जरा क्लियर करते हुए चलना कि ये किस तरह से हम क्रीप लेंथ को निकाल सकते हैं। एक अच्छा पॉइंट है जो मैं अभी आप लोगों को बोलने वाला हूं। एक डायग्राम है, वन लाइनर से लिया गया, बोला गया कि आपके पास एक स्ट्रक्चर है और उस स्ट्रक्चर के अंदर इस तरीके से पानी फ्लो कर रहा है। ये आप लोगों का एक सेक्शन है, कुछ भी है, this is your upstream, this is your downstream. यहां पर आप लोगों ने शीट पाइल्स दे रखी है। ये जो है ये शीट पाइल्स है, ये क्या है, ये शीट पाइल्स है। अब मुझे पता है कि अगर पानी आएगा तो शीट पाइल से साइड साइड में इस तरीके से ही परकोलेट करने वाला है, बिल्कुल करने वाला है। तो मैंने आप लोगों को कहा if I need to find the total creep length then how can I, तो मैं ये बात लिख सकता हूं यहां से टोटल क्रीप लेंथ अगर मैं यहां से निकालना चाहता हूं तो मैं टोटल क्रीप लेंथ किस तरीके से निकाल सकता हूं। ये एक हो गया डी वन, एक हो गया डी टू, एक हो गया आप लोगों का डी थ्री। क्या मैं यहां से लिख सकता हूं कि एक डी वन तो जाने में, एक डी वन आने में? ऑब्वियसली ऐसा होने वाला है। उसके बाद मैं ये भी कह सकता हूं two times of D one plus two times of D two plus two times of D three. फिर एक लेंथ ये चल रहा है, एक लेंथ ये चल रहा है, तो we consider the centre to centre length as L one and L two, L one plus L two. तो टोटल अगर मुझे यहां से हेड लॉस की वैल्यू को निकालना हो तो मैं कैसे निकाल सकता हूं? यार ये सब आपको आता है, ठीक है, तो मैं तो बस करके दिखा रहा हूं। अगर मुझे यहां पर हेड लॉस दे रखा है that will be H L, और क्रीप लेंथ के लिए मैं लिख सकता हूँ two times of D one plus D two plus D three plus B. This is actually the hydraulic gradient which will be going to develop in this. एक बार आप मुझे यस कर देंगे क्या?
चल, अब मेरे पास बात आती है कि ये जो क्रीप थ्योरी हम लोगों ने पढ़ी है, ये क्रीप क्रीप थ्योरी किसके बिहाफ पर बेस्ड थी, मतलब किन क्राइटेरियाज पर बेस्ड थी। तो ये चीज याद रखेंगे कि ये जो ब्लिक्स क्रीप थ्योरी है ये दो क्राइटेरियाज पर बेस्ड थी, बेस्ड ऑन टू क्राइटेरियाज। कौन कौन से वो दो क्राइटेरियाज थे हमारे पास? पहला क्राइटेरिया आता है।